Welcome to Study Channel, मेरा नाम है Mohammad Qaiser. आज दोस्तों सुप्रीम कोर्ट से एक बहुत बड़ी अपडेट निकल कर आई है और बीपीएससी यानी जो बिहार की प्राथमिक शिक्षक भर्ती है, इसमें बीएड को तगड़ा झटका लगा है और बीएड को प्राइमरी से बाहर कर दिया गया है। यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट ने ये कहा कि 11 अगस्त 2023 का जो सुप्रीम कोर्ट का ऑर्डर है उसका पालन किया जाए। और आपको पता है कि 11 अगस्त 2023 का सुप्रीम कोर्ट का ऑर्डर क्या है। तो ऐसे में यहाँ पर दोस्तों साफ हो जाता है कि बीएड अब प्राइमरी में नियुक्त नहीं हो सकेगा बिहार की शिक्षक भर्ती में। आज तीन जजों के बेंच ने इस मामले को सुना और इस संबंध में उन्होंने ऑर्डर दिया। और इसमें एक जज हैं अनिरुद्ध बोस, जो कि दो जजों वाली बेंच में शामिल थे। 11 अगस्त का जो ऑर्डर आया है, इसी वजह से इस मामले में ज़्यादा सुनवाई देखने को मिली नहीं और आज का जो ऑर्डर है वो तुरंत ही जारी कर दिया गया। आप यहाँ पर ये वीडियो देख सकते हैं सुप्रीम कोर्ट से।
The we make no comment as regards the notification dated 10th April 2023 issued by the order of the Governor of Bihar, as also the advertisement dated 30th May 2023 issued by the Bihar Public Service Commission.
My lord, with this part may be may be deleted, my lord, this part, my lord. Other uh,
Stop.
तो दोस्तों सच्चाई यही है, कहा गया है कि बीपीएससी और राज्यपाल सुप्रीम कोर्ट के आदेश का पालन करें और इसके तहत बीएड अब प्राइमरी से बाहर हो गया है। हालांकि अभी भी समय है, यदि बीएड कोई अपना पक्ष रखना चाहता है सुप्रीम कोर्ट के सामने तो रख सकते हैं और रिव्यू पिटीशन का भी समय है, क्योंकि एक महीने के अंदर रिव्यू पिटीशन डाला जा सकता है 11 अगस्त वाले कोर्ट ऑर्डर के लिए। लेकिन अब कुछ ज़्यादा दोस्तों बचा है नहीं, आपको ये अब स्वीकार करना पड़ेगा, क्योंकि अब एक के बाद एक राज्य से बीएड प्राइमरी से बाहर हो रहा है, चाहे वो छत्तीसगढ़ हो, उड़ीसा हो, राजस्थान हो, मध्य प्रदेश हो, आज बीपीएससी हो, आने वाले समय में कोई भी राज्य हो, वहाँ पर अब बीएड प्राइमरी में नहीं रह सकेगा। अब यहाँ पर अभी भी कुछ लोग भ्रमित कर रहे हैं यूट्यूब पर। आप लोगों को दोस्तों बिल्कुल सच्चाई से रूबरू होना पड़ेगा। यदि आप बिहार में शिक्षक बनना चाहते हैं तो बीएड छात्रों के लिए एक सुनहरा मौका है। प्राथमिक में तो बाहर हो गए हैं आप, लेकिन आप एस्टेट 2023 की तैयारी करिए। आने वाले समय में डेढ़ लाख के लगभग पदों पर बिहार में माध्यमिक और उच्च माध्यमिक यानी टीजीटी पीजीटी की भर्ती होगी और उसमें एस्टेट वाले छात्र शामिल हो सकेंगे। मैंने आपसे कई बार कहा कि यदि आप बिहार में शिक्षक बनना चाहते हैं तो एस्टेट दीजिए और फिर आप वहां पर नियुक्त होइए। प्रेजेंट टाइम में जो भर्ती चल रही है 1,70,000 पदों पर, यहाँ पर दोस्तों पर्याप्त अभ्यर्थी ही नहीं है जो नियुक्त हो सकें टीजीटी पीजीटी में। तो मौके आपके लिए बंद नहीं हुए हैं, बस एक जो पीआरटी वाला आपके पास ऑप्शन था वो बंद हुआ है। जीवन में अभी बहुत सारे रास्ते हैं और यदि आप उसके हिसाब से चलेंगे तो आप कहीं ना कहीं ज़रूर सेलेक्ट हो पाएंगे। और आप इसी फेर में रहिए कि सरकार अध्यादेश लाएगी और कुछ लोग लाइव आ जाएंगे, कहेंगे कि मैं ये करूंगा वो करूंगा, रोज़ ट्विटर पर कैंपेन कराएंगे, आपका समय व्यर्थ होगा। दोस्तों आप देख सकते हैं कि सुप्रीम कोर्ट ने एक बार बीएड को प्राइमरी से बाहर किया, आज बीपीएससी के संबंध में जब सुनवाई हुई तो बीपीएससी से भी बीएड को प्राइमरी से बाहर कर दिया गया। अन्य भी राज्यों का मामला आप देख ही रहे हैं। तो आंख मूंद कर आप किसी के पीछे ना चलें, आप अपने दिमाग का यूज करें और सही समय पर सही फैसला लें। यदि मैं कोई गलत बात कह रहा हूं तो आप मुझे ज़रूर टोकिएगा कमेंट सेक्शन में। यदि बीएड प्राइमरी से बाहर हो गया है तो फिर आप अध्यादेश लाओ अध्यादेश लाओ का रट लगाकर नहीं बैठ सकते हैं, आपको आगे बढ़ना होगा। और यदि आप बिहार में शिक्षक बनना चाहते हैं दोस्तों तो इसी साल बताया जा रहा है कि डेढ़ लाख पदों पर भर्ती आएगी, तो एस्टेट के लिए आपको अब लग जाना चाहिए। बाकी आप अपनी मांग रख सकते हैं, आप सुप्रीम कोर्ट में जाकर अपना पक्ष भी रख सकते हैं, लेकिन इसी के भरोसे बैठे रहना कहीं से भी सही नहीं होगा, ये आपके भविष्य के लिए खतरा बन जाएगा। कुछ लोग हैं जो अभी भी यूट्यूब पर लाइव आकर बता रहे हैं कि अब ऐसा किया जाएगा वैसा किया जाएगा, अभी भी बीएड को मैं बचा लूँगा। बीएड को कैसे आप बचाएंगे जब सुप्रीम कोर्ट लगातार ये कह रही है डबल बेंच से ट्रिपल बेंच से कि अब बीएड प्राइमरी में नियुक्त नहीं हो सकता, तो आप क्या करेंगे? क्या आप इंटरनेशनल कोर्ट में जाएंगे बीएड का मामला लेकर? तो आपको चीज़ों को समझना होगा, सुप्रीम कोर्ट से ऊपर कोई नहीं है, हर कोई बच रहा है कुछ कमेंटबाजी करने से, क्योंकि मामला यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट का है। इसी के साथ साथ डीएलएड के छात्र गए हुए थे एनसीटी और उन्होंने मांग किया था कि मामले को स्पष्ट किया जाए, सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर के बाद एनसीटीई का क्या रुख है। ये देख सकते हैं बिहार के छात्रों ने, डीएलएड के छात्रों ने एनसीटीई को एक पत्र दिया था और इसका जवाब एनसीटीई ने भेजा है। छात्रों को पोस्ट के माध्यम से एनसीटीई ने जवाब भेजा है और इसमें उन्होंने कहा है कि आप एनसीटीई के जो रेगुलेशन हैं तेईस आठ दो हज़ार दस को पढ़ सकते हैं। यहाँ पर एलिजिबिलिटी बताई गई है उनतीस सात दो हज़ार ग्यारह, चौदह, यहाँ पर कुछ इनके रेगुलेशन है। इसमें अट्ठाईस जून दो हज़ार अठारह का नोटिफिकेशन नहीं है जिसे सुप्रीम कोर्ट ने रद्द किया था, जिसके तहत बीएड प्राइमरी में आया था। तो यहाँ से भी आप चीज़ों को समझ सकते हैं। एनसीटीई ने कहा कि ये सेल्फ एक्सप्लेनेटरी है, आप खुद पढ़िए और समझिए, उसमें साफ साफ चीज़ें बताई गई हैं। इन्होंने दो लिंक दिया है मिनिमम क्वालिफिकेशन का टीचर बनने के लिए और टेट की गाइडलाइंस इन्होंने दी है। और ये भी कहा कि यदि कहीं पर कोई कन्फ्यूज़न है तो honourable supreme court of India का जो जजमेंट है ग्यारह अगस्त दो हज़ार तेईस का, ये यहाँ पर दोस्तों और मान्य होगा, जो कि Devesh Sharma versus union of state के बीच में था। और इसका भी इन्होंने लिंक यहाँ पर दिया और कहा कि ये सेल्फ एक्सप्लेनेटरी है, आप खुद पढ़िए समझिए। ऑर्डर में साफ साफ कहा गया है कि BEd is not eligible for primary teacher. तो एनसीटीई अभी तक साफ साफ अपने तरफ से ये नहीं कह रहा है कि बीएड प्राइमरी से बाहर है, लेकिन वो कहना यही चाह रही हैं। आप देख सकते हैं उन्होंने कहा कि आप सुप्रीम कोर्ट का ऑर्डर पढ़िए, आप हमारे पुराने गाइडलाइंस को पढ़िए और उस गाइडलाइंस में बीएड प्राइमरी में नहीं है। तो जल्द ही एनसीटीई भी चीज़ों को स्पष्ट करेगा, लेकिन फ़िलहाल ये जो जवाब आया है इसे आप देख सकते हैं, छात्रों को बाई पोस्ट ये भेजा गया है और इसमें इन्होंने बताया कि सुप्रीम कोर्ट का जो ऑर्डर है वही मान्य होगा। और आरटीआई के जवाब भी मांगा गया था छात्रों के द्वारा, तो सेम यही वाला रिप्लाई वहां पर भी किया गया था। हो सकता है बिहार सरकार भी इस संबंध में एनसीटीई से जवाब मांगे तो यही वाली चीज़ उनको भी भेजी जाए या फिर उनके लिए कुछ स्पेशल एनसीटीई जवाब दे। और ऐसे में दोस्तों बीएड के लिए मुश्किलें तो बढ़ती जा रही हैं, आप समझ सकते हैं। यही दोस्तों कुछ जानकारी थी जो आप लोगों को देनी थी। वीडियो पसंद आया तो लाइक और शेयर जरूर कर दीजिएगा। चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा लें ताकि आपको इसी प्रकार से सभी लेटेस्ट और ऑथेंटिक इन्फॉर्मेशन मिलती रहे। Thanks for watching.